हेलो काई जरकम डूटे की आसर यूडिव चैनल और फाइनली शौमी ने अपना मोस अवेटेड मिल ड्रेंज वाला स्मार्टफोन लाउच कर दिया है जो कि एक 5G स्मार्टफोन है जिसका नाम है यहाँ पर शौमी मी 10 यूद एडिशन बहुत ही जबदस प्राइस पॉइंट पर बहुत ही कमाल के स्पेक्स आपको देखने को मिलते हैं क्या कुछ आपको स्पेक्स देखने को मिलते हैं क्या प्राइस पॉइंट पाया है इंडिया में कब आने वाला है इंडिया में क्या नाम से आ सकते हैं आज की स्टुडियो में मैं सारी चीज़ आपको बताने वाल लेते बहुती दमाकेदार कोश्यंज का मैंने बहुती दमाकेदार रिपलाई दिया विल्कुल दिल से और इस्टी के साथ में तो अगर आपने चेक आउट नहीं करें और आपको जानना है रियल में एक सी इंडिया में कब आएगा फ्लिप कार्ट के सेल कब से स्टार्ट होग तो मैं आपको स्पेक्स बता देता हूँ बिल और डिजाइन के अगरा बात करें तो यहाँ पर अगेन आपको फ्रेंड में और बैक में एक्च्वल ग्लास दिखने को मिल जाता है गुरे ग्लास 5 की प्रोडेक्शन के साथ में दिखने में काफी अच्छा है कलर्स काफी एक बड़ा सी डिस्प्ले मिल जाता है वाटर टॉप नौच के साथ में स्क्रीन टू बॉडी रेश्यो भी काफी अच्छा देखने को मिल जाता है एस वेले अमुलेट डिस्प्ले का अपर शौमी ओले ने इस्टमाल करा फाइनली हमारी बात सुन ली और एमुलेट शौमी फिर 8128 है फिर एक आपको 8256GB आला जो वेरियंड है देखने को मिल जाता है SD कार्ट का स्लॉट बिल जाता है Dual SIM का सुपोर्ट है UFS 2.1 स्टोरिश टाइप देखने को मिलता है और LPDDR5 नहीं यार 4X में यहां पर यह काम करता है mid range का फोन ने 5 नहीं आएगा अगर हम बात कर यहां पर gaming experience एस वेले इस डिट्यूडेट आस आपको काफी बडिया तरीके से चल जाएगा एस वेले यहां पर जो camera's के बार बात करें तो यहां पर यह phone का highlighting feature है यहां पर आपको back में caught camera का setup मिल जाता है जो primary sensor है वो आपको 48MP का मिल जाता है जो 8MP का जो आपको second camera मिल जाता ह है तीसरा camera है जो आपको काफी interesting सा periscope telephoto lens आपको 8MP का मिल जाता है जो चौता camera आपको 2MP का macro lens देखने को मिल जाता है अब आपको यहां पर जो interesting से feature है वो बता देता हो आपको 50x तक के जो है digital zoom का support मिल जाता है 5x तक के आपको optical zoom का यहां पर support देखने को मिल जाता है यह phone मे आपको OIS का support मिल जाता है क्योंकि मेरे रिसाफ से mid range में काफी बढ़िया बाते है बहुत ही कम brand यहां पर ऐसे provide कराते है तो cameras काफी interesting लग रहा है इंडिया मैं का तो definitely आपको check out करके बता देंगे front facing camera यहां पर आपको 16 megapixel का मिल जाता है यहां पर आपको 16 megapixel का मिल जाता है क्योंकि 1080p तक के Mac Studio recording कर सकता है Android version और UI के अगर हम बात करें तो out to the box आपको Android 10 मिल जाता है latest MIUI 12 के साथ में out to the box आपको देखने को मिल जाता है वैसे आपको बता दू यहीवेंड में जो है शौमी व आपका feature है NFC का support दिया हुआ है और speaker वगरा में भी काफी अच्छा यहां पर enhancement करके दिया गया है पर लाइफ के अगर हम बात करें तो यहां वहाँ आपको 4160 mh की battery देखने को मिल जाती है type C port भी है as well as यहां पर 20 watt की fast charging का support देखने को मिल जाता है तो कुल मिला के यह पूरा पहले पहले बता देता हूँ चाइना में जो देखने 664 लॉंच वे 2099 युवान में तो इंडियन पाइसिंग में कर आप convert करते हो तो आरां 22,000 रुपीस का पड़ता है जो उसके उपर वाला variant जो है 628 तो आरां 2424-25,000 रुपीस के बीच में पड़ता है तो कुल मिला के दे तो यार सबसे बहले बात कर लेते हैं इंडिया में क्या नाम सा सकता है तो कैसे लीक्स हो गरा तो बहुत सारी निकल के आती है कि ये पोको का डिवाइस भी रह सकता है लेकिन इंटरनली जो मुझे यहां पर लगता है ये शाओमी मी A4 के नाम से जो है आपको इंडिया में देखने को मिल सकता है क्योंकि इसमें देखो me A series के अगर आप देखोगे तो design उसके highlighting feature रहता है camera highlighting feature रहता है और battery थोड़ी कम रहती है वैसे अगर आप ये phone की तारव भी देखता घुन जुलाई के आसपास आपको देखने को मिल सकता है और हाँ, MIUI 12 के बदले में Android 1 के साथ में देखने को मिल सकता है और AMOLED डिस्पले है जो कि आपने MI A3 में अल्रेडी देख चुके तो MI A4 की तरफ मेरा 90% मुझे लगता है वही बनके इंडिया में देखने को मिलेगा मैं क्या मुझे कमेंट सेक्शन ये बताना क्या अगर MI A4 बनके यहाँ पर यह इंडिया में डौंच होता है सेम प्राइस पॉइंट के साथ में तो क्या आप यह फोन को लेना पसंद करोगे नहीं करोगे और ओवरार जो चाइना में भी प्राइस पॉइंट गई है आपके हिसाब से ये स्पेक्स के साथ में प्राइस पॉइंट धमाकेदार है नहीं है मुझे बताना नीचे कमेंट्स में से खोब किमसा आपको लड़ी पसंद नहीं होगी और कसे अगर आपको लड़ी पसंद आए लाइक करें शेर करें चैनल को सब्सक्राइब कर देना में तब से लिए किसी वीडियो में है सब तक के लिए थैंक यू